कहानी की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है कि एक ही फैमिली के तीन लोग कोलोराडो के माउंटेन पर क्लाइंबिंग कर रहे हैं। इनके साथ दो और दोस्त होते हैं। ये सभी माउंटेन के उस जगह पर होते हैं जहां से अगर कोई गिर जाए तो उनकी मौत पक्की है, और ऐसा ही होता है। सभी लोगों की रस्सियां एक दूसरे से आपस में कनेक्ट होती हैं। इनमें से एक का बैलेंस बिगड़ जाता है और उसकी पकड़ कमज़ोर हो जाती है, जिसके कारण सभी एक ही रस्सी के सहारे लटक जाते हैं। लेकिन रस्सी इतना भार नहीं सह सकती, जिसके कारण दो लोग नीचे गिर जाते हैं और उनकी मौत हो जाती है। अब एक ही फैमिली के तीन लोग बचे थे। उनकी रस्सी अभी भी तीन लोगों का वेट नहीं उठा सकती थी, इसलिए पीटर के फादर डिसाइड करते हैं कि वो अपनी जान देकर अपने बच्चों की जान को बचाएंगे। पीटर के पिता अपने बेटे को रस्सी काटने को कहते हैं, पर वो रस्सी नहीं काटना चाहता था, लेकिन उनके पास कोई दूसरा रास्ता भी नहीं था। अगर रस्सी ना काटी जाती तो सभी मारे जाते। पीटर रस्सी को काट देता है और उनके पिता की मौत हो जाती है। अब इस इंसिडेंट को कई साल बीत जाते हैं। पीटर की बहन अभी भी पीटर से नफरत करती है क्योंकि उसे लगता है कि उसके पिता को पीटर ने ही मारा है। लेकिन वक्त के साथ पीटर ने अब क्लाइंबिंग करना छोड़ दिया है और अब वो नेशनल जियोग्राफी के लिए काम करता है। उसकी सिस्टर एनी अब फेमस क्लाइंबर बन चुकी है। एक दिन पीटर को खबर मिलती है कि कुछ क्लाइंबर्स के टू माउंटेन पर क्लाइंब करने वाले हैं और इनकी टीम में पीटर की बहन एनी भी है। अब पीटर के टू के क्लाइंबर से मिलने जाता है। उनमें से एक एलियट नाम का अमीर आदमी भी है। उसने नई नई एयरलाइन खरीदी है और उसका सपना है कि वो के टू माउंटेन के टॉप पर खड़ा होकर अपनी पहली एयरलाइन को सलाम ठोकेगा। इसलिए वो अपने साथ जाने वाले क्लाइंबर्स को बहुत सारा पैसा भी पे करता है। इनमें से एक ब्रायन नाम का शख्स भी शामिल है। ब्रायन का के टू माउंटेन से बहुत पुराना संबंध है और यह संबंध हमें आगे जाकर कहानी के अंत में पता चलेगा। अब अगले दिन सभी क्लाइंबर्स अपना सफ़र शुरू करते हैं। इस बार फिर सभी क्लाइंबर्स को एक ही रस्सी से कनेक्ट कर दिया जाता है। इन्हें बेस कैंप से खबर मिलती है कि ऊपर तेज़ी से मौसम में बदलाव आने वाला है और उन सभी को वापस लौटना होगा। लेकिन एलियट इतनी ऊपर आकर वापस नहीं जाना चाहता और इस मिशन के लिए एनी भी तैयार हो जाती है। कुछ ऊपर जाने पर एक भयानक तूफान इनके सामने आ जाता है और ये सभी तूफान में फंस जाते हैं। इन्हें अब कुछ दिखाई नहीं देता और तभी एनी के नीचे से बर्फ़ खिसक जाती है। जैसा कि सभी लोग एक ही रस्सी से कनेक्ट थे तो सभी लोग एक दरार में गिर जाते हैं और उनके ऊपर बर्फ़ की परत जम जाती है, जिनमें से दो की तुरंत मौत हो जाती है। जब इनकी बात बेस कैंप से नहीं हुई तो बेस कैंप के लोग परेशान होने लगते हैं। कुछ समय के बाद एनी का अपने भाई पीटर से रेडियो के माध्यम से बात हुई। एनी अपने भाई पीटर को बताने लगी कि वो जिंदा है पर किसी खाई के अंदर है। पीटर अपनी बहन को बचाने के लिए जाना चाहता है, मगर पीटर को बताया जाता है कि वो लोग 36 घंटे से ज़्यादा जीवित नहीं रह पाएंगे क्योंकि उनके पास उतने समय का सामान मौजूद है। अगर पीटर गया भी तो ढूंढने के लिए वो कैसे मालूम कर पाएगा कि वो चट्टान कहाँ पे है और वो कहाँ पे फंसे हुए हैं। इसीलिए पीटर को जाने से मना किया जा रहा था। लेकिन जब हेल्प के लिए पाकिस्तान आर्मी के पास गए तो उन्होंने उन्हें नाइट्रोग्लिसरीन बॉम्ब दिए, जिसकी हेल्प से बर्फ़ के चट्टान को तोड़कर उन तीनों तक पहुंचा जा सकता था।
Thank you for one of those English
लेकिन उन्हें ढूंढने के लिए उन्हें खुद की मदद खुद करनी पड़ेगी। लेकिन पीटर के साथ वहां पर जाने के लिए कोई भी तैयार नहीं था। लेकिन एलियट की कंपनी ने जाने वाले को 50-50 लाख देने को वादा किया। अब पीटर के साथ ब्रायन भी जाने को तैयार हो गया। अब यहाँ पर हमें ब्रायन के बारे में बताया जाता है। आज से आठ साल पहले ब्रायन भी अपनी वाइफ के साथ क्लाइंबिंग करने गया था और उस समय भी तूफान आ गया था, जिसके कारण उसकी वाइफ वहीं पर कहीं खो गई। ब्रायन आज भी उसी माउंटेन पर अपनी वाइफ की बॉडी को खोजने जाता है। इधर ये लोग उन तीनों को बचाने के लिए निकल चुके थे, तो दूसरी तरफ बर्फ़ के नीचे खाई में फंसे हुए लोगों की तबीयत ऑक्सीजन की कमी से ख़राब होने लगी। ऊपर से ठंड भी बहुत थी और इन्हें यहाँ पर रहते हुए लगभग 22 घंटे बीत चुके थे। यदि 20-22 घंटे के अंदर इन्हें नहीं बचाया गया तो ये तीनों मारे जाएंगे। जैसे जैसे ऑक्सीजन की कमी हो रही थी इनका दम घुटने लगा। इनके पास एक दवा थी जिसकी हेल्प से ये सांस ले सकते थे, यानी कि इनकी सांसें पतली हो सकती थी। पर इनकी एक साथी की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी थी, गिरने से उसे काफ़ी चोटें आई थी। तूफान के बीच उसका मेडिकल बॉक्स कहीं गुम हो गया था, जिसके कारण उसे सांस लेने में दिक्कत आ रही थी। एनी उसकी मदद करना चाहती है, लेकिन एलियट जो सबको यहाँ पर लाया था वो मना करने लगता है। उसका मानना है कि यह वैसे भी मर जाएगा, इसकी क्या ज़रूरत है, यदि हमने इसे बचाने की कोशिश की तो हम जिंदा नहीं रह पाएंगे। लेकिन एनी ने बात नहीं मानी और उसे इंजेक्शन लगा दिया। इधर एलियट सिर्फ अपनी ही जान बचाने की फिक्र कर रहा था, तो दूसरी तरफ पीटर के साथ पांच और लोग इन्हें बचाने के लिए हेलीकॉप्टर की मदद से ऊपर आ रहे थे। लेकिन जब हेलीकॉप्टर की लैंड करने की बारी आई तो एयर डेंसिटी कम होने लगी, जिसके कारण हेलीकॉप्टर का बैलेंस बिगड़ गया और उन्हें वहीं पे जंप करना पड़ा। लेकिन ये सब सेफ लैंड कर जाते हैं और आगे का सफ़र पैदल शुरू करते हैं। अब एनी की तबीयत भी ख़राब होने लगती है। उनका एक जख्मी साथी एलियट को बोलता है कि वह उससे भी एक ऑक्सीजन इंजेक्शन लगा दे, पर एलियट को सिर्फ अपनी जान की फ़िक्र होती है। वो एनी को बताता है कि तुम्हें अपनी जान बचानी है तो ऊपर एक और बैग पड़ा है, उसमें दवाई पड़ी होगी। एनी अब खुद फैसला करती है कि वो खुद ऊपर जाकर वो दवाई लाएगी, लेकिन ये रास्ता बहुत मुश्किल होता है, इसमें जान भी जा सकती थी। पर एनी किसी भी तरह से वहाँ पहुँच जाती है और दवाई खा लेती है, जिसके कारण वो कुछ टाइम के लिए सेफ हो जाती है। ऊपर एक आदमी माउंटेन पर खड़ा होता है और मौसम का नज़ारा ले रहा होता है, लेकिन तभी उसके हाथों से बॉम्ब गिर जाता है और एक बड़ा सा ब्लास्ट होता है। उसकी मौत वहीं पे हो जाती है। आर्मी ऑफिसर उसे बाद में बताते हैं कि वो बॉम्ब अगर धूप में रखा जाता है तो वहीं पे ब्लास्ट हो जाएगा। इस ब्लास्ट के कारण जब दरार टूटी तो उन्हें एक लड़की की बॉडी मिलती है। ये बॉडी ब्रायन की वाइफ की थी, जिसे वो हर साल ढूंढने आता था। वाइफ की बॉडी के पास एक बॉक्स होता है जिसे वो खोलकर देखता है तो उसमें कुछ नहीं आता। अब ब्रायन को सब कुछ समझ में आ जाता है। वो पीटर को बताता है कि आज से नौ साल पहले जब वो अपनी वाइफ को बचाने आया था तब उसे इसी जगह पर एलियट भी मिला था और उसी ने मेरी वाइफ से दवाई छीनकर खुद की जान बचाई होगी और उसे यहीं पर मरने दिया होगा।
और अब वो फैसला करता है कि वो एलियट को जिंदा नहीं छोड़ेगा। अब हमें एलियट को दिखाया जाता है, वो अब एनी और उस जख्मी आदमी को मारने के फिराक में होता है ताकि वो अकेला ही बाहर जा सके। लेकिन एनी एलियट के इरादे को भांप लेती है और उसे मारने लगती है। इन दोनों में लड़ाई शुरू हो जाती है। अब कुछ समय के बाद दरार से बर्फ़ हटने लगती है। एनी अपने मरे हुए साथी के ब्लड को एक पैकेट में बंद करके ऊपर फेंक देती है, जिसके कारण उसका ब्लड दरार के ऊपर फैल जाता है और पीटर इस निशानी को देख लेता है। पीटर एनी को रस्सियों में बांधकर ऊपर खींचने लगता है, लेकिन उन्हें खींचना इतना भी आसान नहीं था। तभी ब्रायन वहां पर नीचे जाता है और उन्हें बाहर लाने के लिए कोशिश करने लगता है। पीटर उसे अंदर जाने से रोक रहा था क्योंकि उसे पता है वो नीचे जाकर एलियट को मार देगा, लेकिन नीचे जाने के बाद उसने ऐसा बिल्कुल भी नहीं किया, बल्कि एक पल के लिए तो एलियट भी उसे मारने वाला था, लेकिन जब उसे पता चला कि वो उसके ऊपर हमला नहीं करेगा तो वो रुक जाता है। एनी के ऊपर जाने के बाद जब ये दोनों रह गए थे तो इसी बीच बर्फ़ की चट्टान एक बार फिर खिसकने लगती है। अब उन्हें बाहर निकालना आसान नहीं था क्योंकि उन दोनों में से किसी एक को ही बाहर निकाला जा सकता था। तो यहाँ पर ब्रायन एक बार फिर अपनी रस्सी को काट लेता है और दोनों वहीं पे बर्फ़ में दफन होकर मर जाते हैं। इसी के साथ ये कहानी यहीं पे ख़त्म होती है।